नमस्कार एक बाद फिर से स्वागत है आपका जेजैन नीूस के एक और खास ख़बर में साप के काटने से लोगों की हो रही मौत के मामले लगातार बढ़ रहे हैं जिसको देखते हुए अब उत्राखन बनविभाग ने प्लान तैयार किया इस प्लान की तहट अब साप काटने पर बनविभाग तुरंत उनको स्नेक एंटी वेनम इंजेक्शन उफ लब्द करा रहा है जिससे की साप काटने वाले व्यक्ति को इंजेक्शन लगा का साप के जहर को कम किया जा सकेगा जो संबन में बताया जा रहा है कि समय पर स्नेक एंटी वेनम नहीं मिलने के कारण अधिकता मामलों में लोगों को जान गवानी परती है ऐसे में साप काटनी की सूशना पर अब वनविभाग की टीम साप काटने वाले व्यक्ति के घर तक तुरंत स्नेक एंटी वेनम इंजेक्शन को पहुँचाएगी जिसके लिए वनविभाग की ओर से एंटी वेनम भी दिया जाएगा वही वन दिविजन की सभी रेंज और महत्पून चौक्यों में एंटी वेनम उपलब्द रहेगा जो जरूरत पढ़ने पर पीडित को दिया जाएगा ताकि उसकी जान बचाई जा सके यही नहीं वनविभाग ने इसके लिए बकायदा टोल फ्री नमबर भी जारी किया है जिसके तहट लोग साप काटने के साथ साथ अन्य घटनाओं पर टोल फ्री नमबर के माध्यम से संपर्क कर मदद ले सकते हैं अभी के लिए इस खास कबर में सर्व इतना ही बाके की तमाम कबरों के लिए आप बने रहें जे जैन न्यूस के साथ नमस्कार